भी है एंड वो सबके साथ उसी तरीके से बिहेव करती है जैसे अविनाश के साथ कर रही है, उसमें कुछ गलत नहीं है। मैं तो हंड्रेड परसेंट एग्री करता हूँ शालीन भैया की बातों से। और उसके बाद जब कोई आता है तो वो विवियन है, मुझे लगता है कि अपने रिश्ते या फिर अपने बॉन्ड्स कॉम्प्रोमाइज़ करने पड़े वो उधर पे जाएंगी ही नहीं। And same goes with Avinash, Alice and Vivian. उनका जो
बॉस का जो सीज़न चल रहा है अठारह, उसमें कितनी हलचल मच रही है सबको तो पता है, बट ईशा भी गई हुई हैं जिनके भाई हमारे साथ हैं रुद्राक्ष। तो पहले ये बताइए रुद्राक्ष कैसे हैं आप?
मैं बढ़िया हूँ, आप कैसे हो?
एकदम फर्स्ट क्लास। मुझे लगता है पहली बार सिस्टर से इतने टाइम तक दूर हैं, बात नहीं कर सकते। क्या कहना चाहेंगे, कैसा चल रहा है सब कुछ?
एक्चुअली हाँ, I think पहली बार ऐसा है कि तीन महीने के गैप में, अभी तीन महीने मतलब होंगे मुझे, I am pretty sure कि फाइनल तक जाएंगी। एंड uh, ये पहली बार हुआ है कि इतने लंबे स्पेस में मैं उनके बिना रहा हूँ, क्योंकि इतना यूज टू हूँ ना मैं uh, उनसे, मतलब कि लड़ रहे हैं हम लोग, कुछ झगड़ रहे हैं, टीवी के पीछे लड़ाई हो रही है, तो वो घर ना एक थोड़ा खाली खाली सा फील हो रहा है। बट रोज़ उनको मैं देख ही रहा हूँ लाइफ पे, तो it feels good.
सबसे ज़्यादा क्या चीज़ें मिस कर रहे हो आप उनकी?
वही नॉर्मल हमारी जो नोक झोंक होती रहती थी कि यार तू टीवी छोड़ दे, मुझे देखने दे यार, मेरी फेवरेट सीरीज़ देखने दे। और फिर हमारे बीच में लड़ाई होती रहती थी कि ये बैडमिंटन खेलेंगे तो इसका रैकेट होगा, ये सब ये सब चलता रहता था वो दिन भर।
ईशा का गेम कैसा लग रहा है आपको?
See as far as I have seen, अभी तक मैंने uh, एक भी एपिसोड मिस नहीं किया है। एंड उनका गेम I feel उसमें कुछ भी मिसिंग है ही नहीं। When it comes to bonds, when it comes to उनकी बोल्डनेस, चाहे वो नॉमिनेशंस के टाइम पे हो, चाहे वो uh, अपनी बात रखना हो, चाहे वो अपने ही दोस्तों को कुछ चीज़ क्लियर करनी हो, वो ए, हर एक चीज़ में परफेक्ट है। एंड I don't think वो कोई भी एक चीज़ पे मिस आउट कर रही हैं जिसको मैं पिन पॉइंट करके बोल सकता हूँ कि यहाँ पर गलत जा रही हैं। तो जैसी वो रियल लाइफ में है, हंड्रेड परसेंट वो अपना वैसे ही रियल है एकदम शो में भी।
आपने देखा होगा रुद्राक्ष, कहीं ना कहीं ईशा और अविनाश के रिश्ते को लेके मतलब काफ़ी कुछ कहा जा रहा है, लोग काफ़ी काफ़ी कमेंट्स भी आते होंगे, आप देखा करते होंगे, उस पर आपका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है?
देखिए, एक बात मैं कहूँगा मेरी बहन के बारे में कि जब रिश्तों की बात आती है तो वो उसको सबसे ऊपर रखती हैं। कोई भी अमाउंट का मनी या फिर कोई भी फेम या फिर कोई भी स्ट्रेसर जो उनको प्रेशराइज कर सकता है अपने रिश्ते तोड़ने के लिए या फिर उनको ऐसी पोजीशन में डाल सकता है कि उनको अपने रिश्ते या फिर अपने बॉन्ड्स कॉम्प्रोमाइज़ करने पड़े, वो उधर पे जाएंगी ही नहीं। And same goes with Avinash, Alice and Vivian. उनका जो ग्रुप है, चाहे चाहे मैं अविनाश की बात कर लूँ फॉर एग्जांपल, लोग भले ही बोले हो कि मतलब उनका बॉन्ड थोड़ा ऐसा जा रहा है वैसा जा रहा है, बट I know कि जब भी वो कोई बॉन्ड निभाती हैं तो बहुत दिल से निभाती हैं। एंड वो रियल लाइफ में भी ऐसी हैं जैसे वो घर में हैं, और रियल लाइफ के बॉन्ड्स भी वो उतनी ही अच्छे से निभाती हैं जैसे घर में निभाती हैं। Because I know her personally, Avinash के सा, साथ जितने भी बॉन्ड्स हैं उनके, जितनी भी बातें होती हैं वो पूरे मतलब दिल से रहते हैं और उसमें कुछ भी डबल इंटेंशन नहीं रहते उनके कि मैं इसको यूज़ करूँगी या उसको यूज़ करूँगी। यहाँ तक कि आपको याद होगा कि जब अविनाश एंड चूम की लड़ाई हो गई थी in the starting weeks, and उसमें क्या हुआ था, पूरा घर उनके अगेंस्ट हो गया था। एंड तब uh, अविनाश को uh, पूरा घर की आपसी सहमति से बाहर भी निकालने की बातें हो रही थी। एंड उस मोमेंट पर भी वो अड़ी रही, उनको तो पता नहीं था ना कि अविनाश रहने वाला है, जेल में आने वाला है, तो उस मोमेंट पे भी वो अड़ी रही कि भले ही अविनाश निकल जाए पर मैं भी उसके साथ जाऊंगी क्योंकि वो रॉन्गफुली एविक्ट हो रहा है। एंड चाहे वो अविनाश हो या फिर एलिस हो या फिर वो कोई भी दोस्त हो, चाहे वो किसी को भाई का दर्जा दे रही हैं या फिर किसी को वो दोस्त का दर्जा दे रही हैं, अगर वो बोलती हैं तो वो उस बात पे खड़ी होती हैं। तो मैं यही बोलना चाहूँगा कि उनके जितने ही बॉन्ड्स हैं बहुत प्योर हैं एंड उसमें कुछ भी झूठ नहीं है।
बॉन्ड्स की अगर आप बात कर रहे तो ईशा और रजत की बात करूँ मैं तो ईशा ने रजत को भाई माना है, सो आप खुद उनके भाई हैं, कहीं आप में इनसिक्योरिटी हुई कि आप भाई बन गया ऐसा कुछ, और वो बॉन्ड कैसा लग रहा है आपको दोनों का?
हाँ, एक्चुअली रजत भाई का जब मैंने वो देखा था कि इनका जब एक इतना अच्छा बॉन्ड बन रहा है, जब रजत भाई इतने प्रोटेक्टिव हैं मेरी बहन के टूवर्ड्स, तो मुझे ही देखकर बहुत अच्छा लगा था। यहाँ तक कि मेरी मम्मी को भी देख के बहुत अच्छा लगा था। बट ऑफकोर्स हर रिश्ते में अप्स एंड डाउन्स आते हैं, सबकी अपनी स्ट्रैटेजीज होती हैं। हो सकता है कि मेरी बहन तो देखो हम-, हमेशा हंड्रेड परसेंट ही देती है, चाहे वो कोई भी बॉन्ड हो, बट uh, वो सेम एनर्जी रजत की तरफ से उनको वो नहीं मिली वापस, तो वो पीछे हो गई खुद ही। बट मुझे लगता है कि रजत भी एक्चुअली दिल का बहुत अच्छा इंसान है, बट uh, कभी कभार वो हीट ऑफ द मोमेंट में ऐसी चीज़ें बोल देते हैं जो उनको रियलाइज़ नहीं होती एंड बाकी बाद में वो रियलाइज़ भी करते हैं। बट I think कि उनका जो बॉन्ड था वो काफ़ी प्योर था, स्पेशली मेरी बहन की तरफ से। बट अब वो सेम चीज़ नहीं आ पाई तो कोई बात नहीं, बट uh, मुझे तो वो बॉन्ड काफ़ी अच्छा लगा पर्सनली।
ईशा के ऊपर और भी कई इल्ज़ाम लगाए जा रहा है बाहर से जो लोग गेम देख रहे हैं, स्पेशली ऑल्सो जो तीन वाइल्ड कार्ड कंटेस्टेंट्स की एंट्री हुई है, एडिन हो, आदिति हो, जो भी गए हैं तीनों, उनका ऐसा कहना था कि अंदर जो है ईशा खाली चुगलियाँ कर रही हैं, पीठ पीछे बैक बिचिंग कर रही हैं। क्या कहना चाहेंगे उन लोगों को अगर मुंह तोड़ जवाब देना हो तो?
देखिए, ओपिनियन सबके होते हैं and it's okay to have opinions, चाहे वो नेगेटिव हो पॉजिटिव हो। हो सकता है मेरे अंदर भी किसी कंटेस्टेंट के लिए पॉजिटिव uh, चीज़ें हो, नेगेटिव चीज़ें हो। एक, uh, एक पर्सपेक्टिव बन जाता है कंटेस्टेंट्स की तरफ जब अपन बाहर से चीज़ें देखते हैं एज अ व्यूअर, अगर आप चीज़ें देख रहे हो तो मुझे लगता है जो टैग है चुगली वाला ये थोड़ा गलत है, बिकॉज चुगली का डेफिनेशन ही गलत है। क्योंकि अगर आप ये बोल रहे हो कि ओपिनियन देना मतलब चुगली देना करना होता है, तो that is hundred percent wrong. चुगली का डेफिनेशन क्या होता है, मैं अगर एक हाइपोथेटिकल सिचुएशन में अपने आप को रखूं और मैं कॉलेज में बैठा हूं और मेरा दोस्त मेरे साथ बैठा है एंड मेरे दोस्त ने मुझसे बोला कि अपन बंक मारते हैं क्लास, एंड मैं उसकी बात टीचर को जाकर बता दूं कि ये ऐसा ऐसा बोल रहा है, तो अगर मैं किसी से बात कर रहा हूँ और उसकी बात मैं किसी थर्ड पर्सन को जाकर बता दूँ उसकी गैर मौजूदगी में, वो चुगली करना होता है। ओपिनियन देना बिल्कुल भी चुगली देना नहीं करना नहीं होता है। और आप जब ऐसे घर में बैठे हो जहाँ पर आप बाहर की बातें नहीं कर सकते, ना ही आप नॉमिनेशंस की बातें कर सकते हो, आप पूरे टाइम टास्क की बातें नहीं कर सकते, तो ऑफकोर्स की बात है आप उधर पे जितने भी सत्रह अठारह लोग हैं आप उनके बारे में बात करोगे, उनके बारे में आप ओपिनियन दोगे, अपनी स्ट्रैटेजीज बनाओगे, तो वो चुगली आ, करना नहीं होता, वो आप, आप बस ओपिनियनेटेड हो। So that is this entire tag is very wrong I feel.
विवियन का गेम कैसा लग रहा है आपको? एंड अगर टुवर्ड्स मैं ईशा के साथ जो उनके बॉन्ड के बारे में बोलूँ, आपको कैसा लग रहा है देखकर?
देखिए, पहली बात तो मेरी फेवरेट कंटेस्टेंट मेरी बहन ही है, बट उसके बाद जब कोई आता है तो वो विवियन है मुझे लगता है, क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा बोल्ड हैं, बहुत ही ज़्यादा उनकी बात में बहुत क्लैरिटी है। हमेशा वो बोलेंगे तो बहुत एक स्थिरता स्थिरता के साथ बोलेंगे, बहुत ही एक कामनेस एंड क्लैरिटी है जो भी वो बोलें, एंड वो कंपोज रहते हैं पूरे टाइम। एंड वही मुझे चीज़ लगती है, वो वो बॉन्ड्स में भी वो सेम चीज़ रखते हैं। रही बात मेरे मेरी बहन और मेरे अ, अ, जितने भी उनके दोस्त हैं मेरी बहन के, एलिस हो गया, अविनाश हो गया, विवियन हो गया, but specially talking about Vivian and Eisha because they know each other पहले से, because they worked in सिर्फ तुम। तो अ, मैं ये कहूँगा कि मतलब वो जो उनका एक बॉन्ड है ना, वो भी बहुत ही मतलब एक एक स्ट्रॉन्ग एंड बहुत क्लैरिटी भरा है। उनमें एक बाउंड्री भी है रिस्पेक्ट की, एंड उनमें एक वो भी एक अंडरस्टैंडिंग भी है दोनों के प्रेफरेंसेस एंड दोनों की स्ट्रेंथ्स के बारे में। तो बस मैं ये कहूँगा। या
ईशा और एलिस का जो बॉन्ड है, मतलब काफ़ी एक होता है ना बहन चारा वाला, जैसे एक भाईचारा होता है, बहन चारा है, वो दोनों साथ में दिख रही हैं, साथ में उठना, साथ में सोना, साथ में ब्रश करना और बहुत सारी चीज़ें। इस हफ्ते अगर सपोज एलिस अगर निकल जाती हैं तो क्या लगता है आपको ईशा कैसे अपना गेम वो करेंगी, मतलब टिकी रहेंगी घर में, घर में टिकने के लिए अपना गेम खेलेंगी? ऑल्सो क्या आपको ऐसा लग रहा है कि एलिस के साथ मतलब बैठे रहने की वजह से कहीं ना कहीं ईशा खुद को और ज़्यादा नहीं दिखा पा रही है, कहीं आपको ऐसा फील हुआ?
सी ऑनेस्टली मैं ये कहूँगा कि ईशा और एलिस का पहले जो बॉन्ड की बात करते हैं, वो अम, ऐसे वो दोनों एक तरह से एक पार्टनर्स हैं, है ना। कोई भी इशू आता है तो वो एक दूसरे से सलाह लेते हैं, लड़ाई भी हो जाती है तो सेम डे पे सॉल्व भी हो जाती है। तो अगर वो चली जाएंगी तो ऑफकोर्स मेरी बहन को ना आ, मेरे ख्याल से थोड़ा वीक फील हो, थोड़ा वल्नरेबल फील हो, क्योंकि आप जब एक घर में जाते हो और आप किसी को नहीं जानते और आपका एक बॉन्ड बन जाता है इनिशियल वीक्स में, एंड जब वो एकदम से चले जाता है ना तो थोड़ा इंसान वीक फील करता है, उसको लगता है कि मेरा कोई बहुत पास का चला गया जो मुझे फ्यूचर में सपोर्ट कर सकता था। एंड because of that मेरे ख्याल से हो सकता है कि वो थोड़ी सी डगमगाए, but I am pretty sure कि मेरी बहन में इतनी स्ट्रेंथ है कि वो, और रेजिलिएंट भी हैं वो इतनी कि अगर वो चली भी जाए, जो मैं नहीं चाहता बिल्कुल भी, तो अगर वो चली भी जाएँ तो वो अपने आप को हैंडल कर लेंगी एंड उनका गेम तो भी अच्छा स्ट्रॉन्ग रहेगा।
जब ईशा जा रही थी बिग बॉस के लिए, उन्हें अप्रोच किया गया, उस वक्त क्या उनका थॉट प्रोसेस था एंड आप लोगों के बीच में क्या डिस्कशन हुआ था एंड आपने क्या टिप्स दिए थे?
राइट right, uh, पहली बात तो ये है कि काफ़ी सारे मेरे ख्याल से कंटेस्टेंट्स को टाइम मिला होगा ये दिमाग में बिठाने का, uh, ये सिंक इन करने का कि वो लोग बिग बॉस घर में जा रहे हैं। एंड ऑफ कोर्स काफ़ी सारे लोग ना इंस्पिरेशन लेते हैं पुरानी सीजन से कि इन लोगों ने ऐसा खेला तो, तो हम ऐसे खेलेंगे। मेरी बहन के केस में क्या हुआ कि उनको मेरे ख्याल से लास्ट डे पे ही पता चला था कि वो जा रही हैं, उनने कंफर्म कर लिया। एंड उनके जब वो फर्स्ट डे में गई थी, सलमान सर से भी उनने यही बोला था कि मेरे को जस्ट अभी पता चला, इन लोगों ने मुझे मनवा लिया कलर्स वालों ने, एंड उसकी वजह से वो प्लान कर ही नहीं पाई। मतलब एक इंसान को थोड़ा सेटल होने में टाइम लगता है, एक दिमाग में बिठाने में टाइम लगता है कि I am going there, I have to be prepared, but वो टाइम, वो स्ट्रैटेजी, वो सब कुछ मिला ही नहीं उनको। तो कंपेयर टू अदर कंटेस्टेंट्स उनके पास पहले से एक बहुत बड़ा डिसएडवांटेज है, पर उनकी कोई प्लानिंग कुछ भी स्ट्रैटेजी कुछ नहीं रही, वो जो हैं एकदम रियल हैं और उनको जाने का जब मौका मिला तब वो गई और वो एक दिन पहले ही था। तो जो लोगों को लग रहा है कि वो प्लान्स बनाकर गई हैं, दोस्ती का प्लान बनाकर गई हैं, या फिर वो अविनाश, एलिस एंड विवियन को यूज़ कर रही हैं स्ट्रैटेजी के बेसिस पे कि मैं इन लोगों को लेके चलूँगी, तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि उनने उनको ये सोचने का टाइम ही नहीं मिला, क्योंकि जिस दिन उनने ये कंफर्म किया कि that I am going to Bigg Boss, वो पूरे दिन बिजी थी कि मैं मैं ये करूँ, अपने कपड़ों का संभालूँ, पीआर संभालूँ, ये संभालूँ, उसमें वो इतनी बिजी थी कि उनके दिमाग में ये स्पेस ही नहीं होगा कि वो स्ट्रैटेजी बना पाए। या
ऑल्सो शालीन ने कहा है कि ईशा एक सरप्राइज़ पैकेज बनकर गई हैं अंदर, मतलब वो खुद सरप्राइज़ है उनको इतना, मतलब जितनी मजबूती से वो खेल रही हैं। क्या कहना चाहेंगे आप शालीन की बातों से, कितने uh, बोलते हैं ना अग्री करते?
मैं तो हंड्रेड परसेंट एग्री करता हूँ शालीन भैया की बातों से, क्योंकि मेरी बहन जो ऐसी है ना, वो वो काफ़ी बार बहुत अनएक्सपेक्टेड चीज़ें कर जाती हैं, है ना, कि हो सकता है कि लोगों को लग रहा हो कि ये डिसीजन वन लेगी, बट वो एकदम से टर्न होकर डिसीजन टू ले लेती हैं एंड लोगों को सरप्राइज़ भी कर देती हैं। तो वो उनकी स्ट्रेंथ्स मैं कहूँगा, बट वो पैकेज हैं एक तरह से, क्योंकि उनके अंदर जितनी भी क्वालिटीज़ हैं वो मेरे ख्याल से पॉजिटिव ही हैं, नेगेटिव नहीं है। अगर कोई पोर्ट्रे करने चाह रहा है कि वो नेगेटिव क्वालिटीज़ बाहर हैं तो हो सकता है लोग करें, but as far as I know what he said is hundred percent right, पूरी पैकेज है। <laughs>
ऑल्सो uh, जिस तरह से हमें भी पता है ईशा इमोशनल uh, जल्दी हो जाती हैं, कोई ऐसा मोमेंट हुआ कि उन्हें स्क्रीन पर रोता देख घर में आप और मम्मी भी इमोशनल हुए हो?
हाँ, अभी डेफिनेटली, अभी मम्मी गई थी कुछ दिन पहले उनको सलाह करने, तो वो जो एकदम से आ, मेरी बहन का रिएक्शन आया वो वो देखकर हम लोग काफ़ी इमोशनल हुए। यहाँ तक कि मेरे डैड जो भोपाल में रहते हैं उनका तक कॉल आया था कि he couldn't stop his tears, क्योंकि वो जो वो चीज़ थी ना, वो माँ से बहुत कनेक्टेड है। वो शॉल वाले टास्क में भी आपने देखा होगा, तो वो ना उन कुछ भी माँ से रिलेटेड चीज़ होती है, भले ही वो ना रह पाए उनके साथ या फिर कुछ भी हो, ऐसा हुआ कभी कि माँ से दूर जाना पड़ा शूट के लिए या कुछ भी हो, तो वो ना बहुत वल्नरेबल फील करती हैं। एंड इतने लंबे टाइम के लिए मेरे ख्याल से पहली बार ही वो इतना दूर रही होंगी, तो जब वो एकदम से उनने देखा कि माँ बैठी हुई हैं, तो वो जो रिएक्शन आया ना, वो काफ़ी मतलब काफ़ी इमोशनल था। या
घर में जो तीन लोगों की एंट्री हुई है वाइल्ड कार्ड कंटेस्टेंट्स, उन्हें देखकर आप कितने एज अ व्यूअर, अगर मैं जानना चाहूँ, अगर आप ईशा के भाई नहीं होते एज अ व्यूअर, आपको वो तीन कंटेस्टेंट्स की ज़रूरत लगी क्या घर में कि इन्हें आना चाहिए था?
या डेफिनेटली आना चाहिए था। मुझे लगता है कि काफ़ी लोग जो घर में हैं थोड़ा सा थोड़ा सा ब्लैंड हो गए थे, है ना। तो जब नए लोग आते हैं तो ऑफ कोर्स ही बात है नए टॉपिक्स उठते हैं और उन नए टॉपिक्स की वजह से गेम और इंटरेस्टिंग होता है, whether it's A A side में हो या फिर बी साइड में हो, दोनों ग्रुप्स में कुछ ना कुछ चलता है फिर, क्योंकि किसके ग्रुप में कौन जाएगा। तो मेरे ख्याल से ऑफ कोर्स अच्छी बात है वो लोग गए एंड मुझे काफ़ी इंटरेस्टिंग लगे वो लोग।
ऑल्सो जब वो तीनों कंटेस्टेंट्स की एंट्री हुई थी ना, तो ईशा, एलिस, ये लोगों की एक ग्रुप बनी थी, अगर आपने देखा होगा, ये लोग जज कर रहे थे उनकी एज लेके कि मतलब इन्हें देखकर तो ऐसा लग रहा है कि ये थर्ट, मतलब थर्टी फाइव में होंगे, फोर्टीज़ में होंगे। तो क्या आपको क्या लगता है नेशनल टीवी पे इस तरह किसी की मतलब जज करना ये कितना सही था?
I don't think उसमें कोई इशू है। जब हम अपने दोस्तों के साथ भी बैठते हैं और हम हमें लगता है कि कोई सामने से आ रहा है या फिर हमारे ग्रुप में कोई एंटर होने की कोशिश कर रहा है या फिर इन जनरल कोई क्लास में नया एंटर हो रहा है, हम कॉलेज में बैठे हुए हैं, तो हमारे ओपिनियंस आते हैं कि भाई तुझे इसके बारे में क्या लगता है, इसकी एज क्या होगी या फिर इसकी इसके लुक्स के बारे में क्या लगता है। उसमें कुछ गलत नहीं है। जब चार लोग आपस में बैठते हैं तो अपने ओपिनियन शेयर करते हैं and that entire game is about complications and human interaction और आपके रिलेशंस कैसे होंगे, तो अपने ओपिनियंस देना उसमें कोई गलत बात नहीं लगती मुझे।
सो लास्टली क्या लगता है आपको, ईशा को कौन घर में ऐसे जो कंटेस्टेंट्स अभी मौजूद है, कौन है वो लोग जिनसे ईशा को दूर रहना चाहिए, आपको ऐसा लग रहा है?
मुझे लगता है कि बुरा कोई नहीं है उस घर में, क्योंकि सबकी अपनी अपनी स्ट्रैटेजीज़ हैं और जब उस घर में एंटर होते हैं तो आपके सारे सोर्सेज ऑफ डोपामिन छीन लिए जाते हैं, तो आदमी वैसे ही इरिटेटेड होता है, है ना। आप आप बुक नहीं पढ़ सकते, आप म्यूज़िक नहीं आ, सुन सकते, तो कई बार कई लोग ऐसे होते हैं जो थोड़े नेगेटिव दिखने लग जाते हैं, बट वो उनका हंड्रेड परसेंट फॉल्ट नहीं होता क्योंकि वो घर में ऐसी सर्कमस्टांसेस बन जाती हैं। तो अगर मुझे एडवाइस देनी है तो मैं बोलूँगा कि मतलब हाँ, आप उन लोगों से दूर रहो जो लोग अपने ही ग्रुप में स्टेबल नहीं रह पा रहे, पर उनका भी गेम स्ट्रैटेजी हो सकती है, हो सकता है कि उनके दिमाग में कुछ चल रहा हो। तो एज सच मुझे नहीं लगता कि कोई बहुत बुरा है जिनसे उनको दूर रहना चाहिए। मुझे लगता है कि उनको अपने गेम पे ही फोकस करना चाहिए जैसे वो कर रहे हैं, अपने बॉन्ड्स ट्रूथफुली निभाने चाहिए जो उनके चार पांच लोगों के हैं, एंड बस that's it.
जिस तरह से लव ट्रायंगल भी बना जा रहा है घर के अंदर, ईशा का, एलिस का, अविनाश का, कि मतलब वो खड़े हैं पीछे से वो हक करे, आगे से वो, उसमें भी कई सारे लोग अपने अपने पॉइंट ऑफ व्यू दे रहे हैं। आप क्या कहना चाहेंगे बीइंग अ ब्रदर, जब आप ऐसे कमेंट्स रीड करते हैं या कुछ आपको सुनने में आता है तो कैसा रिएक्ट करते हैं आप?
See, as I said before, लोगों के अपने अपने पर्सपेक्टिव्स होते हैं, वो वो शेयर करेंगे क्योंकि that's their right. पर uh, है क्या वो लव एंगल लोग इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि जेंडर्स अलग है ना। Alice is a female, my sister is a female and that Avinash guy is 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 a male. तो दोस्ती में जेंडर नहीं देखा जाता मुझे लगता है। उसमें आप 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 लोगों की खूबियों को देखते हो, उनके उनकी पर्सनालिटी को देखते हो, पर कभी कभार वो चीज़ टीवी पर ऐसा लगता है कि वो अलग वे में जा रही है, विच इज़ नॉट ट्रू. मेरी बहन के मेल फ्रेंड्स काफ़ी रियल लाइफ में भी हैं एंड वो सबके साथ उसी तरीके से बिहेव करते हैं जैसे अविनाश के साथ कर रहे हैं, उसमें कुछ गलत नहीं है। बिकॉज़ फ्रेंड्स में आप ये सारी चीज़ें नहीं देखते हो, क्योंकि अगर आपके दिमाग में कोई अल्टीरियर मोटिव नहीं है तो आप उस उसको आप वो नहीं रहोगे, आप कॉन्शियस नहीं रहोगे आप रिश्ता निभाने में। तो बस मैं
लास्टली अगर आपको घर के अंदर जाने का मौका मिले, ईशा से मिलने का, क्या वो सजेशन है जो आप देकर आने वाले हो?
मैं तो यही बोलूँगा कि देखो, मेरे मम्मी पापा ने मुझे यही सिखाया छोटे से, मुझे भी और मेरी बहन को भी, कि अगर आप किसी को कोई भी एक वर्ड देते हो या अपना वचन देते हो तो उसको एंड तक निभाओ। अगर उनने ये बॉन्ड बना है एलिस, अविनाश एंड विवियन के साथ, तो जैसे आप निभा रही हो उसको, भले ही कुछ भी, मेरे को पता है गेम्स में अप एंड डाउन होगा, कॉन्फ्लिक्ट आएगा, क्योंकि वो घर ही ऐसा है कि सर्कमस्टांसेस चेंज होते हैं। तो मैं बोलूँगा कि चाहे कुछ भी हो जाए आपके अगेंस्ट, भले ही आपकी दोस्त क्यों ना हो जाए, पर अपना दिल हमेशा साफ ही रखना उनके तरफ। और मुझे लगता है बोलने की ज़रूरत पड़ेगी भी नहीं, because she knows how to do that.
सो टॉप थ्री में किसे देख रहे हो आप?
टॉप थ्री में मैं पहले तो देखो मेरी बहन जैसे जा रही है, मैं अपने पहले तो नहीं देखूंगा, उसके बाद uh, मैं विवियन को देख रहा हूँ because of course clarity and वो जो कंपोज नेचर है उनका, वो हंड्रेड परसेंट जा सकते हैं। उसके बाद I see maybe Karanvir, because Karanvir uh, मुझे पता है कि कई बार वो ऐसी सिचुएशन में फंस जाते हैं जिसमें उनके रिश्तों पे सवाल उठता है, बट मुझे लगता है कि वो वो उठते हैं, अपने मुद्दे अपने रखना जानते हैं, भले ही वो साइड में बैठ कर दें, कैसे भी दें, उनकी गेम स्ट्रैटेजी होगी वो, पर मुझे लगता है कि वो उनमें वो क्षमता है कि वो जा सकते हैं टॉप थ्री में।
Thank you so much and once again thank you so much. ऐसे ही आप भी अंदर जाइए, ईशा को कुछ ना कुछ ज़रूर सपोर्ट मिलेगा एंड I hope कि जब आप अंदर जाएंगे तो आपको देखकर शायद उन्हें और भी स्ट्रेटेजी समझ में आए कि बाहर क्या चल रहा है। कुछ वो फेस रीडिंग करने की एक फैमिली मेम्बर जब आता है ना सामने, फेस रीड कर सकते हैं हम कि क्या हो रहा है। सो लास्टली क्या मैसेज देना चाहेंगे ईशा ईशा के फैंस के लिए?
यही देना चाहूँगा कि ऐसी लगे रहो। मैं जानता हूँ मेरे फैन से वन टू वन बातें हो रही हैं एंड uh, मतलब वो कितना सपोर्ट कर रहे हैं I know. सो मैं बस यही कहना चाहूँगा, दिल से thank you सारे फैंस को एंड प्लीज़ ऐसे ही सपोर्ट करते रहो।